नमस्कार, आप photocopy शॉप, ऑनलाइन सेंटर या xerox सेंटर डालना चाहते हैं और चाहते हैं कि शुरुआत में कोई सस्ता printer लेकर के काम किया जाए, तो ठहरिए, मेरे साथ बने रहिए। मैं आपको बताता हूं कि क्या आपको लेना चाहिए। ए फोर साइज के लेजर मल्टी फंक्शन printer जो जो कि आते हैं लगभग बीस हजार से लेकर के पच्चीस हजार तक, और यह इतने ड्यूरेबल नहीं होते कि आप इन पर दिन भर में तीन सौ से चार सौ कॉपी निकाल पाएं। दूसरा, इनका मैकेनिज्म भी इस टाइप का होता है कि आप इसे कमर्शियल उपयोग नहीं ले सकते। तो आपके लिए मैं उन a3 साइज की मशीनों की जानकारी लेकर के आया हूं जिस पर आप दिन भर में पाँच सौ, छह सौ, आठ सौ कॉपी आराम से निकाल सकते हैं और वह सब पचास हजार रुपए के आसपास में आती है। वीडियो के अंत में जो ब्रांड की जानकारी दी है वह मैं उसे नंबर वन रैंक पर रखना चाहूंगा, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। यह वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी होने वाला है। हम बात करेंगे Canon, Kyocera, Sharp, Toshiba, Ricoh, Konica, Xerox के बेसिक मॉडल की। तो आप देखिए, ये एक ही वीडियो में जो है मैं आपको पचास हजार अंदर में आने वाली सारी मशीनों की जानकारी दूंगा। हम जिन भी मशीनों की बात करेंगे उन सब में कॉपी, प्रिंट, कलर स्कैन ये फीचर रहता है। सभी में लगभग छह सौ इंटू छह सौ डी पी आई रहता है। कुछ मॉडल हैं जिनमें डुप्लेक्स साथ में रहता है, कुछ में अलग से आता है और कुछ में ना आता है ना लगा सकते हैं। डुप्लेक्स वह होता है जिससे हम आगे पीछे की कॉपी एक ही बार में निकाल सकते हैं। canon ट्रिपल टू फोर यह मशीन बेसिक मशीन है, इसमें डुप्लेक्स नहीं आता है। साथ में इसमें आप डुप्लेक्स ना लगा सकते हैं ना एडीएफ है। इसे आप a3 साइज का laserprinter कह सकते हैं। अब बात करते हैं sharp कंपनी की। sharp कंपनी की जो मॉडल है सेवन जीरो टू फोर मॉडल है, जिसमें भी आप डुप्लेक्स और एडीएफ अलग से नहीं लगा सकते हैं, पर इसमें नेटवर्क होने से यह बाकी इस रेंज की मशीनों से अलग पहचान रखती है और इसकी कीमत लगभग पचपन हजार रुपए होती है। अब konica में बेसिक दो मॉडल आते हैं, वन सिक्स फाइव एन हो गया और वन एट फाइव एन हो गया। इसमें सिर्फ एक ट्रे आती है, बाईपास यानी साइड से जो पेपर लगा करके आप कॉपी करते हैं वह भी ऑप्शनल है, पर यह अलग से लेने पर बहुत ही सस्ता होता है। इससे भी आप एडीएफ और डुप्लेक्स नहीं लगा सकते। यह मशीन की कीमत पैंतीस हजार से चालीस हजार के आसपास होती है। हाँ, konica में और दो मॉडल हैं, टू जीरो फाइव आई और टू टू फाइव आई। इसमें आप चाहें तो डुप्लेक्स और एडीएफ भी ऐड कर सकते हैं। बगैर एडीएफ के इन मशीनों की कीमत पचास हजार के आसपास है। टू टू फाइव आई में डुप्लेक्स साथ में ही आता है। konica के चारों मॉडल में नेटवर्क साथ में ही आता है। अब बात करते हैं ricoh कंपनी के दो मॉडल जो कि टू जीरो वन फोर और टू जीरो वन फोर डी हैं, जो चालीस हजार से पचास हजार की रेंज में है। जैसा कि नाम से मालूम चल रहा है, टू जीरो वन फोर डी में डुप्लेक्स साथ में आता है। बात करते हैं हम xerox में, तो xerox का बी वन जीरो डबल टू है जो डुप्लेक्स और नेटवर्क के साथ में आता है। इसकी भी कीमत पचास हजार के आसपास ही है। अब kyocera के दो मॉडल टू जीरो टू जीरो और टू थ्री टू जीरो, इसमें भी डुप्लेक्स और एडीएफ आप लगा सकते हैं, पर इसमें नेटवर्क पोर्ट नहीं होता है और यह भी पैंतालीस हजार से पचास हजार रुपए में आती है।
अभी तक जितनी भी कंपनी के जो भी मॉडल बताएं उसमें 16 से लेकर 22 कॉपी पर मिनट की स्पीड होती है, पर toshiba की 2523 एडी जो बेसिक मॉडल है इसकी खासियत यह है कि यह 25 कॉपी पर मिनट की स्पीड में आती है और डुप्लेक्स साथ में ही होता है। इसकी कीमत पैंतालीस हजार के आसपास होती है, पचास हजार के आसपास होती है। यहाँ पर एक संक्षिप्त जानकारी दी है कि पचास हजार रुपए के अंदर आसपास में कितनी कंपनियां हैं जो अपने मॉडल और जो अपने मशीनों के जो मॉडल हैं वो देती हैं। तो अब आप एक चीज ये देखिएगा कि जो संक्षिप्त जानकारी है वो ब्रांड है और उसके कुछ मॉडल हैं। अगर मशीनों के बारे में मैं यहाँ पे पूरी डिटेल्स स्पेसिफिकेशन देता तो शायद ये वीडियो बहुत बड़ा होता, इसलिए मैंने बहुत संक्षिप्त जानकारी दी है ताकि आपको अगर स्पेसिफिकेशन भी देखना है तो आप गूगल पर जाकर के उसको सर्च कर सकते हैं कि इस मॉडल के हिसाब से मैंने आपको जो जानकारी दी है वो दी है पचास हजार रुपए के आसपास के जो भी a3 साइज के मॉडल होते हैं वो उन सभी की। मैं आपसे एक चीज कहना चाहूंगा, यदि आप नई शॉप डालना चाहते हैं तो आप ए फोर का कोई printer ना लें, आपको स्टार्ट करना है, पचास हजार रुपए खर्च करें और पचास हजार रुपए के अंदर इतनी सारी कंपनियों के इतने कुछ मॉडल्स हैं, आप उसमें से जो भी चूज करना चाहें कर सकते हैं। पर प्राथमिकता में मैंने ये कहा कि भाई toshiba की जो है 25 कॉपी की स्पीड की मशीन है वो आपके लिए बहुत अच्छी साबित हो सकती है। तो अब इनमें से जितने मॉडल हैं उसकी एक एक संक्षिप्त जानकारी मैं अलग-अलग वीडियो में दूंगा। तब तक के लिए मैं आपसे अलविदा चाहूंगा। तब तक के लिए नमस्कार। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हुआ हो तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नमस्कार।